गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो देखिए मार्केट में हमें गैप डाउन नजर आ रहा है। अगर मार्केट में कंटिन्यू सेलिंग आने लगती है तो देखिए डाउन साइड कोई भी स्टॉप लॉस अवेलेबल है नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक रिट्रेसमेंट वगैरह मिल जाए तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि डायरेक्टली सेलिंग में मे भी हम पार्टिसिपेट ना कर पाएँ। उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर पाएंगे हमें कॉल साइड में जाना है या पुट साइड में जाना है। कॉल साइड में हम क्यों जा सकते हैं, क्योंकि मार्केट में देखिए यहाँ पे सेलर बैठा है, यहाँ पे सेलर बैठा है, यहाँ पे जो बाइंग किया था वो तो मार्केट में ट्रैप हो चुका है, लेकिन यहाँ पे सेलर बैठा है, उसके ऊपर भी सेलर बैठा है, तो मार्केट इनका प्रॉफिट करने के लिए अपसाइड आ सकता है, लेकिन उसके लिए हमें प्रॉपर सेटअप को फाइंड आउट करना पड़ेगा। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अगर हमें कॉल साइड में नहीं जाना होगा तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा मार्केट में रिट्रेसमेंट किस प्रकार का रहा है और मार्केट में लोअर लेवल पे जो बेस बनाया मार्केट ने वो किस प्रकार का बनाया, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे पुट साइड में जा पाएंगे। अदरवाइज मार्केट में कोशिश ये है कि थोड़ा कॉल साइड का सेटअप हमें मिल जाए अगर डायरेक्टली कोई सेलिंग वगैरह आने लगती है। ये हमारी चॉइस होती है, ये जाना नहीं जरूरी होता। अब देखिए यहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव मोमेंटम आने लगता है तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, या तो उस पॉजिटिव मोमेंटम को कैप्चर करने की कोशिश करेंगे, या फिर मार्केट में क्या करेंगे, मार्केट में जो हाई बनाएगा उसके अकॉर्डिंग मार्केट किस प्रकार रिएक्ट करा, क्योंकि ये सेलर में भी निकल जाएगा उसके बाद और ये रहता है सेलर, तो मे बी मार्केट कुछ मोमेंटम करे उसके बाद रिवर्सल आने लगे। तो अगर हमें पुट साइड में जाना होगा तो थोड़ा वेट करके जाना होगा, अगर कॉल साइड का मोमेंटम कैप्चर कर पाए तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा। अब बात कर लेते हैं nifty की। तो nifty में भी देखिए गैप डाउन अच्छा खासा मिला है, ऊपर की तरफ हमें स्टॉप लॉस पड़े हैं, नीचे आएगा तो उसी तरह हमें रिट्रेसमेंट का वेट करना पड़ेगा, ऊपर चलेगा तो हम पॉजिटिव मोमेंटम कैप्चर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन थोड़ा सा डिस्टेंस ज़्यादा है तो मे बी मार्केट थोड़ा बहुत तंग करे तो उसका भी हमें देखता रह, देखते रहना है। तो अभी थोड़ा मार्केट को ओपन होने देते हैं, उसके बाद हम पोजीशन बनाएंगे। चलिए हम यहाँ पे पोजीशन बनाने वाले हैं, पहले मैं पोजीशन बना लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको रीजन एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पे 600 क्वांटिटी को हम बाय कर लेते हैं पुट साइड का, तो उसके बाद थोड़ा वेट करेंगे। मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव स्ट्रेंथ में नजर आ रहा है, आपको लग तो रहा है गिर रहा है लेकिन इतना भी नहीं गिरेगा, ये थोड़ा सा अपसाइड दोबारा से मोमेंटम कर सकता है, तो ये भी हमारे लिए प्रॉब्लम है। nifty थोड़ा सा ज़्यादा नेगेटिव हुआ है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, हम सेकंड क्वांटिटी को भी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 600 क्वांटिटी को और बाय कर लेते हैं। थोड़ा सा प्रॉब्लम है हमारी पोजीशन में, मैं आपको डिस्कस करूंगा उस चीज़ को, लेकिन पहले मैं पोजीशन बनाता रहता हूँ, उसके बाद आपसे डिस्कस करता रहूँगा। nifty का थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम पे अगर हम बनाते तो हमारे लिए एंट्री पॉइंट अच्छा होता, लेकिन अभी मार्केट ने अच्छा खासा मोमेंटम कर दिया है, उसके बाद थोड़ा सा रिट्रेसमेंट करेगा, उसके बाद थोड़ा सा और पॉजिटिव जा सकता है, वो एक प्रॉब्लम है, और ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम nifty का भी देख लेते हैं, nifty का भी पुट उठा लेते हैं, यहाँ पे 600 क्वांटिटी को और बाय कर लेते हैं।
अब देखिए यहाँ पे हम कितना लॉस या प्रॉफिट लेने वाले हैं, क्योंकि अगर लॉस हम डिसाइड नहीं करेंगे तो प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, हमें पता कैसे चलेगा हमें कितना प्रॉफिट लेना है। यहाँ पे हम लॉस डिसाइड करने वाले हैं, अराउंड अराउंड सेवेंटी से एटी थाउजेंड का हमारा लॉस रहेगा, और अगर हम प्रॉफिट होने लगे मार्केट में तो हमारा प्रॉफिट रहेगा एटी से नाइन्टी थाउजेंड। तो ये हमारा एक रिस्क रिवार्ड मेंटेन करके हम चल रहे हैं। अभी करंट की बात करें तो देखिए टू थाउजेंड कुछ लॉस नजर आ रहा है, कभी प्रॉफिट नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाई है। देखिए बहुत ही सिंपल रीजन है। यहाँ पे मार्केट में जैसे मैंने आपको एनालिसिस में बताया था कि यहाँ पे सेलर बैठा है, यहाँ पे सेलर बैठा है, और उसके बाद मार्केट में जहाँ मार्केट क्लोजिंग देता है वहाँ पे बायर और सेलर दोनों रहते हैं। बायर इसलिए निकल गया क्योंकि मार्केट में गैप डाउन ओपन हुआ था, उसके बाद जब ये मोमेंटम आया वो निकला ही होगा, तभी ये डाउन साइड का मोमेंटम हमें कुछ देखने को मिला होगा, मैं ये मान के चल रहा हूँ। उसके बाद जो ये सेलर था मार्केट ने यहाँ तक मोमेंटम किया तब वो निकल गया होगा। ये सेलर भी निकल चुका है, ये सेलर धीरे धीरे जब मार्केट ट्रेड कर रहा था तब आराम से निकल चुका होगा। मैं ये कंसीडर करके चलता हूँ, जो आपको मैं डेली बताता हूँ, ऐसा नहीं है कि आज के दिन हम ऐसा करें, हम डेली इसी प्रकार अपना सेटअप बनाते हैं बाइंग और सेलिंग करने का। अब देखिए मार्केट में पॉसिबिलिटी क्या बनती है। कभी कभी मार्केट क्या करता है, छोटा सा यहाँ पे छोटा सा रेड मोमेंटम करता है, उसके बाद दोबारा से पॉजिटिव मोमेंटम करने लगता है। ये एक प्रॉब्लम होती है मार्केट की। लेकिन आज के दिन ऐसा क्यों नजर नहीं आया, क्योंकि हमें थोड़ा सा कैंडल देखिए, थोड़ा सा फास्ट मोमेंटम नजर आ रहा, मुझे प्रॉब्लम लग रही थी, लेकिन मार्केट ने अभी थोड़ा सा हमारे अकॉर्डिंग ट्रेड करना शुरू कर दिया, तो ये हमारे लिए और भी अच्छी बात होती है। थोड़ा सा मैं आपको बोल रहा था ना कि मुझे प्रॉब्लम लग रहा है कि मार्केट में भी दोबारा से एक पॉजिटिव मोमेंटम करे, और अगर ऐसा करता मार्केट तो एक लंबी प्रॉब्लम हमें कर सकता था। तो अभी देखिए कंटिन्यू मोमेंटम आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अपना प्रॉफिट लॉस वगैरह देख लेते हैं कितना चल रहा है। nifty में अच्छा खासा नेगेटिव हो गया है, इसमें हम देखते हैं फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड, फोर्टी नाइन थाउजेंड के अराउंड चलने लग गया। बहुत लिटिल स्पैन ऑफ टाइम में हमारा प्रॉफिट हो रहा है। तो अभी देखिए कन्फर्म नहीं है, लेकिन अच्छा चल रहा है, मार्केट नेगेटिविटी शो कर रहा है, और एक पॉजिटिव मोमेंटम तो यहाँ पे आया हुआ था, काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम आया होता। तो जैसे जैसे एक सपोर्ट को टच करेगा मे बी मार्केट में दोबारा सभी लोग ट्राई करें कि बाय करें, लेकिन ये ऑलरेडी मोमेंटम कर चुका है। जो हमें बाइंग साइड का मोमेंटम अगर कैप्चर करना होता तो जस्ट फर्स्ट या सेकंड कैंडल में बनाना होता था पोजीशन, लेकिन मार्केट ने जस्ट एक या दो कैंडल में इतना मोमेंटम कर दिया तो हम वो तो हम कैप्चर कर नहीं पाए। तो अभी सेकंड ऑप्शन क्या बनता हमारे लिए कि हम पुट साइड में जाएं कि मार्केट में एक रिट्रेसमेंट को देखें, तो उसके अकॉर्डिंग हमने सेटअप बनाया है और यहाँ पे एक पोजीशन बनाई है। तो अभी देखिए थोड़ा प्रॉफिट अपना सिक्सटी टू थाउजेंड के अराउंड चल रहा है, नियर बाई अपने टारगेट के, लेकिन अभी भी टाइम लगने वाला है। थोड़ा सा मोमेंटम मिलेगा तो मे भी अपना टारगेट हम इंक्रीज कर देंगे। तो देखिए फास्ट मोमेंटम आ रहा है, नेगेटिविटी शो कर रहा है मार्केट। nifty भी अच्छा खासा नेगेटिव हो गया है। एक साथ अगर मार्केट दोनों नेगेटिव चलने लगे तो वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा काम करने लग जाते हैं। कभी कभी क्या होता है कि एक इंडेक्स ऊपर एक इंडेक्स नीचे, तो वो हमारे लिए प्रॉब्लम कर देता है। अभी देखिए अच्छी खासी नेगेटिव मोमेंटम आ रहा है। और एक प्रॉब्लम और होती है, कभी कभी क्या करते हैं हम, ये फिबोनाची वाला रूल यहाँ पे लगा देते हैं, जैसे आपको नजर आ रहा होगा कि फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट यहाँ पे कर दें। देखिए इसके लिए ना थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि ये वाला जो सेलर है ना अब थोड़ा सा काफ़ी डिस्टेंस पे हो गया है।
यानी कि अब देखिए अपना प्रॉफिट देख लीजिए, आप दूसरों को मत देखिए, आप, आप हमारा प्रॉफिट देख लीजिए कि अपना प्रॉफिट चल रहा है नाइन्टी फोर थाउजेंड के राउंड। क्या मैं यहाँ पे मार्केट को लॉस देने वाला हूँ? बिल्कुल भी नहीं देना। भले मेरा मार्केट में मैं तीस हज़ार लेके निकलूँ, चालीस हज़ार लेके निकलूँ, लेकिन मार्केट में मैं लॉस नहीं देने वाला। तो मार्केट क्या करेगा, थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट कर सकता है, उसके बाद दोबारा से नेगेटिव आ सकता है। तो ये एक प्रॉब्लम होती है। तब अगर आपको रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग अगर आप कोई पोजीशन बना रहे हो कॉल साइड की, तो थोड़ा संभल कर बनाइए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि क्या ये सेलर नियर बाई। अब देखिए ये सेलर कहाँ पे होता है, जब मान लेते हैं यहाँ पे मार्केट ऐसे नहीं, थोड़ा सा ऐसे कर देते हैं कि मार्केट में यहाँ कहीं ये बैठता सिक्स वन परसेंट, अगर कैसे भी मार्केट यहाँ पे ओपन होता, फिर ये पॉजिटिव मोमेंटम करता, उसके बाद पॉइंट सिक्स वन परसेंट यहाँ कहीं बनता, तो फिर मार्केट में पॉसिबल था कि ये दोबारा से मोमेंटम करे, क्योंकि वहाँ पे सभी ने Profit Booking किया नहीं होगा। अब देखिए मार्केट को पता नहीं है कि किसने तो प्रॉफिट निकाल लिया अपना और किसने नहीं निकाल लिया। तो अब अगर छोटा मोटा रिट्रेसमेंट आता है तो दोबारा से मार्केट गिर सकता है। तो ये इस प्रकार आपको एक सेटअप बनाना होता है। ऐसे ही नहीं रैंडम कि आपने पॉइंट सिक्स वन परसेंट आया हुआ है तो मैं बाय कर लेता हूँ। ये तो देखिए एक सेटअप होता है, सेटअप के अकॉर्डिंग आपको देखना होता है कि प्राइस एक्शन क्या बन रहा है, कहाँ पे बायर और सेलर के स्टॉप लॉस है, वो आपकी जड़ है, वो आपको पकड़नी पड़ेगी, तब जाकर आप मार्केट को समझ पाओगे। तो अभी देखिए अपना टारगेट तो ऑलमोस्ट अचीव हो चुका है, दोबारा से अगर कुछ प्रॉफिट वगैरह कम होने लगेगा तब हम काटना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे अपना प्रॉफिट एक लाख इकहत्तर हज़ार के राउंड चल रहा है, नियर बाई अपने दो लाख के हैं। कोशिश तो करें दो लाख की, लेकिन हमें काटना पड़ेगा पोजीशन। अब मैं आपको रीज़न बताऊंगा मैं क्यों टारगेट यहाँ पे बुकिंग कर रहा हूँ। वैसे तो ऑलरेडी एक अच्छा मोमेंटम हमें मिल चुका है, ज़्यादा लालच करना नहीं चाहिए, लेकिन हम लालच कर सकते थे अगर हमें कुछ नज़र आता मार्केट में ऐसा जिसके अकॉर्डिंग हम लालच कर पाएँ। तो अभी देखिए हम एक लाख चौंसठ हज़ार के आसपास अपना Profit Booking कर पाएँ। यहाँ पे बात करें तो नाइन ट्वेंटी के अराउंड हमने पोजीशन बनाया था और नाइन थर्टी टू को सभी पोजीशन को काट दिया। बात करें यहाँ पे देखिए मार्केट में अच्छा अच्छा खासा नेगेटिव मोमेंटम आया हुआ है, डाउन साइड कोई भी स्टॉप लॉस नहीं है, तो मे बी मार्केट छोटा मोटा रिवर्सल करे। रिवर्सल का क्यों कर सकता है, क्योंकि देखिए पहले तो ये सपोर्ट के पास आया हुआ है, डायरेक्टली मार्केट में डाउनफॉल आया हुआ है। दूसरा अगर मार्केट को नीचे भी जाना है तो मार्केट में डाउन साइड कोई स्टॉप लॉस नहीं है, तो मार्केट एक सपोर्ट के आसपास आकर रिट्रेसमेंट कर सकता है। तो ये पॉसिबिलिटी होती है। तो हमारा क्या बनता है, जो हमें टारगेट नज़र आ रहा है उसको हम बुकिंग करें, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी एक बहुत अच्छा मोमेंटम हम कैप्चर कर चुके हैं, अब ज़्यादा ज़्यादा लालच कर नहीं सकते। तो ये क्या हो गया, अकॉर्डिंग टू प्रॉफिट और चार्ट के अकॉर्डिंग टारगेट बुकिंग करना, इसको हम कहते हैं। तो अभी थोड़ा मोमेंटम मिला, nifty में भी मोमेंटम मिला, bank nifty में मोमेंटम मिला, तब जाकर हम इतना Profit Booking कर पाएँ, अदरवाइज हम ये मोमेंटम पॉसिबल नहीं होता मार्केट के अंदर। धन्यवाद।